चलिए जानते हैं डायबिटीज़ को दूर करने वाले कुछ फल और सब्जियों को। मेथी। मेथी दाने के सेवन से मधुमेह ठीक हो जाता है। इसके सेवन से चीनी घटने के साथ साथ कोलेस्ट्रॉल भी कम हो जाता है। 50 ग्राम मेथी दाना को बारीक पीसकर एक गिलास पानी में भिगो दें। इसे 12 घंटे बाद छानकर पानी पिए। इस प्रकार सुबह शाम दो बार डेली छः सप्ताह पिलाने से मधुमेह ठीक होने लगता है। जामुन। जामुन के गुठली का चूर्ण आधा चम्मच शाम को पानी के साथ लेने से पेशाब में चीनी आना ठीक हो जाता है। डायबिटीज़ के रोगियों को जामुन खाना चाहिए। करेला। डायबिटीज़ रोगी को 15 ग्राम करेले का रस 100 ग्राम पानी में मिलाकर डेली तीन बार करीब तीन महीने पिलाना चाहिए। खाने में भी करेले की सब्ज़ी खानी चाहिए। आंवला। ताज़े आंवले का रस भी पीने से मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ ठीक हो जाता है। एक बड़ी चम्मच आंवला का रस डेली पी सकते हैं। खजूर। डायबिटीज़ और ऐसे बीमारी जिनमें मीठा खाना हानिकारक होता है या मना होता है और रोगी मीठा खाने की इच्छा व्यक्त करता है, वहाँ खजूर का सेवन कम मात्रा में किया जा सकता है। टमाटर। डायबिटीज़ में टमाटर बहुत लाभदायक है। टमाटर की खटाई शरीर में चीनी की मात्रा घटाती है, लेकिन टमाटर खाने के बाद पानी नहीं पिएँ। तेज खांसी, पथरी, कहीं सूजन और दर्द हो तो टमाटर नहीं खाना चाहिए। मूली। मूली खाने से या इसका रस पीने से भी डायबिटीज़ में लाभ होता है। मूली की रस आंतों में एंटीसेप्टिक का काम करती है। सलगम। डायबिटीज़ के मरीजों को सलगम की सब्ज़ी सप्ताह में चार या पाँच दिन खाना चाहिए। डायबिटीज़ के मरीज़ नींबू और संतरे का सेवन डेली कम मात्रा में कर सकते हैं।